दोस्तो आपने GDP के बारे में कहीं ने कहीं कुछ न कुछ दो सुनाई होगा तो दोस्तो क्या आपको पता है GDP क्या है और इसे किसे क्लिकुलेट किया जाता है अगर आप नहीं चानते तो आप यागे वीडियो देखते ही है मैं आज इसी बारे में बात करने वाला हूँ नमस्कार दोस्तों मैं उप्रफॉर्व अगेला आप देखरें My Question Channel तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों GDP का full form होता है Gross Domestic Product हिंदी में कहे तो सकल खरेलू उतपाद इसका मतलब यह होता है कि वह हर एक चीज जो हमारे देश में बनती है यानकि उतपादित की जाती है उनका आर्थिक मुलिया मेरे मतलब से Goods & Services जो उतपादित की जाते है हमारे देश में GDP को एक साल के time period से count किया जाता है यानकि एक साल के अंदर अंदर हमारे देश में जो भी Goods & Services प्रोडूस होंगे उसकी Money Value को count करकर जो भी निकलेंगा उसे हम जेरी भी कहेंगे जस्तो ग्रोस Domestic Product मेंसे हम अभी ग्रोस को समझने की पोशुश करते है तो समझे कि इस बोतल को बनाने में कितनी सरूरेत पड़ी होगी यानिकी Factories, Raw Materials, Manufacturing Machines, Worker काफी सारी चीज़ा इक बोतल बनाने में लगी होगी अब इस बोतल की उस हिसाब से कीमत आएंगी एक सार रूपय ग्रोस यह कहता है कि इस बोतल की उतनी ही कीमत दो जितनी इस में Value Edit की गही हो ग्रोस इसके हिसाब से इस बोतल की कीमत होगी सिर्फ बेस रूप है अब वैल्यो एडिट क्या है वह मैं वीडियो के End में बताने का लोगी तो प्लीज, End तक सरू लेखेगा दोस्तो ग्रोस डोमेस्टिक प्रोड़क में डोमेस्टिक प्रोड़क का मतलब होता है घरेलू उत्पाद यानि कि वह रहे एक चीज़ जो हमारे देश में उत्पादित की जाती है 1929 और 1930 के दैके में अमेरिका के एक मश्रूर एकोनोमिक साइमेन कुसिंसन से लाया था यह जानने के लिए कि उसके देश में क्या उत्पाद में होते है क्या पेडवाद होती है और वहां के लोगों को यह सब कुछ छहान में आने लगा कि यह सबसे आसान तरीका है हमारे देश के एकोनोमी और ग्रोध और छुदू धेस की वह वहां पर अब देश की GDP उस देश की को देश की कलिकुलिई किया जाता है। GDP को तीन तरीकों से कल्कुलिई किया जाता है। उसमें से पहला है Eccspenditure method of counting GDP इस मैठड में उस सारे प्रेसों को जोड़ा जाता है जो हमारे द्वारा खर्च किया जाते हैं। जैसे कि आप और आपके उख्रेंट्स बिक बिजार में जाकर एक लोलीबॉप खरीद कर खाता है तो उसका पैसा ठीडीपी में गिना जाएगा दोस्तो अगर मैं आपके पास से एक सेकेंडेंड बाइक खरीदता हूँ तो क्या ये कंसेप्शन में गिना जाएगा जहीं नहीं क्योंकि वो बाइक दोबारा से प्रेड्यूस नहीं होने वाली वी नीड अप फर्स प्राइज ऑफ गुल जब दस साल पहले आपने वो बाइक की सेजार उप्र में खरीदा था तब उस साल के जीडीपी में हमने वो काउंट करवा दिया था और इसलिए इस साल के जीडीपी में वो गिना चाहेगा नहीं अब मैं आपके बाइक को एक ओटो डिलर से खरीदता हूँ और वो मुझे एक हजार उपे कमिशन लेकर बेच चाहे तो क्या ये जीडीपी में काउंट होगा ज़रूर होगा ऐसा इसलिए क्योंकि उसने अपना सर्विस मुझे बेचेगा तो कोई नहीं प्रोडप्स प्रेड्यूस में होगी पर एक नहीं सर्विस जरूर क्रियेट होगी लेकिन तब क्या होगा जब वो ओटो डिलर एक हजार उपे एक जगह से दूसरी जिगाए तो जा रहे है तो क्या हमारे देश का जीडीपी एक हजार ही रहेगा जी नहीं जीडीपी मतलब वो सब भी चीज़े यानी कि गूर्ट सें सर्विसिस जो हमारे देश में उत्वादिद की जाते हैं उनका आर्थिक मुलिया यानी कि ब्रोकेज का एक हजार उपे अलग से काउंट किया जाएगा और इलेक्रिसीटी बिल का एक हजार उपे अलग वेतन देती है तो वो भी GDP में अलग से काउंट होगा यानि कि GDP बराबर 1000 रुपे ब्रोकेज प्लस 1000 रुपे लेक्टरिस्टी बिल प्लस 1000 रुपे जो वेतन प्योन को दिया है बराबर होगा 3000 तो GDP आएगा 3000 expenditure method में हम export और import को समझते हैं export यानि कि जो भी चीज हम यहां पर बना कर यहां पर services जो भी है हम दूसरे देशों को बेचते हैं उससे जो पैसा आता है यानि कि abroad से जो आने वाली पैसे है उसे हम GDP में काउंट करेंगे और import यानि कि जो भी हम बाहर से चीजे खरीते हैं बाहर के देशों से जो भी चीजे खरीते हैं और उससे हमें पैसा देना पड़ता है उससे हम हमारे GDP में से घटा देते हैं ऐसा ऐसलिए क्योंकि वो चीजे हमारे देश के अंदर नहीं बनी है दोस्तों अब देखते है GDP का फॉर्मिला जिससे GDP को कैलकुलेट किया जाता है यानि कि GDP बराबर consumer plus investor plus government plus export minus import consumer यानि कि जो भी चीजे खरीतने के लिए जो भी चीज यूज करने के लिए जो पैसे प्रे करता है consumer investor जो भी उसमें invest करता है वो प्लस government जो भी बिल्डिंग्स गवर्मेंट सरों इसको salary देना एक जो भी गवर्मेंट पैसा देती है वो पैसा प्लस export minus import यह export minus import कभी कभी positive में भी होता है कभी कभी negative में होता है दोस्तों दूस्ता तरीका है income method काउंटिंग चीड़ेगी इसके अंदर आप सभी के income को गिना चाता है पर कुछ लोग होते हैं जो अपना business उधार से चला रहे होते हैं या फिर business में payment मिलना बाकि हो तो इससाब से यह तरीका स्यदा टिकाओ नहीं है थोर्ड method is production method of counting GDP उन सभी का आर्थिक मुल्य जो उत्पादित होते हैं value added at each trade दोस्तों मैंने आपको बताया था वीडियो के शुरुवात में कि value added क्या होता है तो आप यह method में आपको समझ में आ जाएगा कि value added क्या होता है दोस्तों समझों कि एक किसान गेहों उत्पादित करता है और 100 क्यों को 2000 में बेचता है आटे की मील वाले ने किसान से गेहों खरीदा उसको पीसा और किसी बेकरी वाले को 25 रुपे में बेच दिया पिछली खरीद से 500 रुपे बढ़ा कर बेकरी वाले ने उसका ब्रेड बनाया बिस्कुट बनाया और हमें बेच दिया 3500 रुपे में यानि कि पिछली खरीद से 1000 रुपे बढ़ा कर दोस्तों आटे की मील वाला जब केहों को खरीदता है और उसको पीसता है और उसका आटा बनाता है तो उसने उसमें उस प्रोडक्त में वैल्यू इडिट की और जब बेकरी वाले को बेचता है और बेकरी वाला उसका ब्रेड और बिस्कुट बनाता है तो उसने भी प्रोडक्त में वैल्यू इडिट की अब वो हमें 3500 रुपे में बेच देता है और उसने उसके पैसे भी बिला कि उसमें हमारे पास से पेस है लिए इसी तरह से वैल्यू इडिट को काउंट किया जाते है आपको वैल्यू इडिट समझ में आ गया होगा तो दोस्तों इस दोरान हमारी टोटल जीडिपी क्या रहेगी जो आटे की मील वाले ने वेल्यू इडिट की और उसने लिए प्लस एक जार रूपय जो बेकरी वाले ने वेल्यू इडिट करकर लिए तो हमारी टोटल जीडिपी आई थीडिपी रूपय दोस्तों यह मेरा पहला वीडियो है यूट्यू पर आपको पसंद आया होगा अगर अगर आप कुछ और जानते हैं जीडिपी की बारे में तो प्लीज मुझे कमेंट करकर बता देना अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो लाइक करो शेर करो कमेंट करो चैनल को सब्सक्राब करना बिल्कुल पेमेंट करना कि मैं आपके लिए इस वीडियो लाता हूंगा त